दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा खास होने वाला, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा best 32 inch tv के बारे में जो आपको इस समय कंसीडर करने चाहिए और मैं आपको रिकमेंड भी करूंगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट किए हो तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए। और जब मैं आपको कहता हूं कि सब्सक्राइब करने के लिए और आप सब्सक्राइब नहीं करते तो मुझे कुछ ऐसा लगता है,
बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार।
और जब आप सब्सक्राइब कर लेते हो तो मुझे कुछ ऐसा लगता है।
करके देखो।
अच्छा लगता है।
बात करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो Happy Guide. Let's get started. दोस्तों best 32 inch की tv में यहाँ पे मार्केट में बहुत सारी tv और कंफ्यूजन बहुत ही ज्यादा है। और यहाँ पे मैंने काफी रिसर्च करने का आज की तारीख में जो बेस्ट tv है, कंसीडर करने लायक है, रिकमेंडेड है, वही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे टोटल 7 टीवीज की मैं बात करने वाला हूँ। और दूसरी बात, यहाँ पे ये जो tv की मैं बात करने वाला हूँ उसकी जो बाइंग लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहां से आप परचेस कर सकते हो अगर आपने फाइनल अपना डिसीजन ले लिया है। तो यहाँ पे आप शुरू करते हैं और हमारी लिस्ट में सबसे पहली tv है इन्फिनिक्स की X1, ये tv जो हाल ही में लॉन्च हुई है और इसकी प्राइसिंग 11,990 रुपीस है। और बात कर ले यहाँ पे इस tv के कुछ स्पेसिफिकेशन और डिटेल्स के बारे में, तो ये tv आती है VA panel के साथ, डायरेक्ट LED backlighting source दी गई, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, 400 निट्स की ब्राइटनेस निट्स दी गई है। इसी के साथ ही साथ 3000:1 का कॉन्ट्रास्ट रेशियो है। और यहाँ पे ये tv सपोर्ट करती है HDR10 और HLG को। और इसी के साथ ही साथ बात कर ले यहाँ पे ऑडियो आउटपुट के बारे में, तो यहाँ पे आपको 20 वॉट का ऑडियो आउटपुट देखने मिल जाएगा इस tv में। और साथ ही साथ यहाँ पे इस tv में आपको डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट देखने मिल जाएगा। और ये tv आती है एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ और यहाँ पे आपको 1 GB का रैम और 8 GB का इंटरनल स्टोरेज देखने मिल जाएगा। और जो यूजेबल स्टोरेज है आपको मिलेगा 4.5 समथिंग। और इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात करें इस tv कुछ हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो यहाँ पे आपको मीडियाटेक का क्वाड कोर प्रोसेसर देखने मिल जाएगा। इसी के साथ ही साथ माली 473 MP3 GPU दिया गया है। और इस tv में आपको 2 HDMI port और एक USB port देखने मिल जाएगा। ब्लूटूथ 5.0 दिया गया है, ऑडियो वीडियो का पोर्ट देखने मिल जाएगा, लैन पोर्ट देखने मिल जाएगा। तो जितने भी रिक्वायर्ड पोर्ट होते हैं एक tv में सभी आपको देखने मिल जाएंगे। और यहाँ पे इसकी मेजर हाईलाइट होगी इस tv की इसकी लुक्स और डिजाइन। लुक्स और डिजाइन में बहुत ही बढ़िया देखने में लगती है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे दूसरा मेजर हाईलाइट होगा इस tv का कि यहाँ पे इस tv को TUV Rhineland certification दिया हुआ है, जिसका मतलब होता है कि जो ब्लू लाइट एमिशन है बहुत ही कम है और यहाँ पे हेल्थ का ध्यान रखा गया है। स्पेशली आपकी जो आंख है उस पर आपको कम खराब करेगी या फिर बोलते हैं ना आंखों पे उतना प्रेशर नहीं आएगा। तो यहाँ पे इस ब्रांड ने इस सर्टिफिकेशन को लेके आपके हेल्थ का ध्यान रखा हुआ है। तो इस सर्टिफिकेशन का सबसे बढ़िया फायदा होगा कि कल को फ्यूचर में आपके साथ कुछ ऐसा नहीं होगा।
ना
मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा माँ।
और best 32 inch की कैटेगरी में हमारे पास दूसरी tv जो हमने आपके लिए ढूंढ के निकाली है, जिसका नाम है onida Fire TV Edition। और यहाँ पे बात कर ले इस tv के मेजर हाईलाइट के बारे में, तो ये tv आती है फायर ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ, जो बहुत ही स्मूथ है और बहुत ही बढ़िया तरीके से चलता है, एकदम मक्खन की तरह चलता है। मतलब आप कंपेयर भी नहीं कर सकते कि कितना फास्ट बूटअप होता है और कितना स्मूथ एक्सपीरियंस, एक यूजर एक्सपीरियंस आपको देखने मिलेगा इस tv में। इसी के साथ ही साथ इस tv की प्राइसिंग है कुछ 14,000 रुपए आज की तारीख में, लेकिन सेल में आप इसको अराउंड 11,000 11,500 में आराम से खरीद सकते हो, क्योंकि Amazon का सेल तो आते ही रहता है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात कर ले कुछ इसके खास फीचर के बारे में, एक और तो जो मैं कहना चाहूंगा इसका पैनल। ये tv आती है IPS panel के साथ, और IPS panel की सबसे बड़ी खासियत है उसके व्यू एंगल्स। व्यू एंगल्स आपको इस tv में बहुत ही बढ़िया देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे ये मेजर हाईलाइट होगी। 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, डायरेक्ट LED backlighting source दी गई है, 16 वाट का साउंड आउटपुट है। इसी के साथ ही साथ DTS 2 surround का भी सपोर्ट देखने मिल जाएगा इस tv में। बात कर ले कुछ हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन के बारे में, तो यहाँ पे आपको 1 GB का रैम और 8 GB का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको 3 HDMI port और एक USB port देखने मिल जाएगा। एक USB port मुझे लगता है कम है, क्योंकि एक्चुअली 2 होता तो ज्यादा अच्छा होता था। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात करें इस tv के लुक्स के बारे में, तो लुक्स में थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा कि थोड़ा सा माइनस में लगेगा भाई, अगर मैं इन्फिनिक्स की tv से कंपेयर करूं तो वहां पे इसके थोड़े से बीजल्स थोड़े से मोटे हैं, तो लुक्स में थोड़ा सा अजीब लग सकता है। लेकिन जो फायर ऑपरेटिंग सिस्टम है पर्सनली बहुत ज्यादा मुझे अच्छा लगा और मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा। best 32 inch की कैटेगरी में ये नंबर 1 tv है आज के तारीख में। और बात करें यहाँ पे इस tv के कुछ स्मार्ट कैपेबिलिटीज के बारे में, तो ये tv आती है बिल्ट इन एलेक्सा के साथ, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको स्क्रीन मिररिंग का भी ऑप्शन देखने मिल जाएगा। और यहाँ पे जितने भी कंटेंट प्रोवाइडर है आपको प्री इंस्टॉल देखने मिल जाएंगे इसी tv में। प्री इंस्टॉल का जो ऐप्स है मैं आपको इन्फिनिक्स की tv में बोलना भूल गया, वहां पे भी आपको सारे ऐप्स तो मिल ही जाते हैं पॉपुलर कंटेंट प्रोवाइडर, तो आप फुल ऑन देख के एंजॉय कर सकते हो। और best 32 inch की कैटेगरी में हमारे पास जो नेक्स्ट tv है वो काफी टाइम से चर्चा में थी और चर्चा में ही अभी भी है,
कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब।
और वो आते हैं और जाते हैं, उनका ऐसा कुछ माहौल बना हुआ है मार्केट में, उनका नाम ब्रांड। और जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Vu ultra Android TV के बारे में। best 32 inch की tv में यहाँ पे हमारे पास ये भी मैंने पिक किया है आपके लिए। और यहाँ पे ये tv आती है VA panel के साथ, डायरेक्ट LED backlighting source दी गई, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया, 20 वाट का साउंड आउटपुट देखने मिल जाएगा। डॉल्बी ऑडियो टेक्नोलॉजी के साथ आने वाली tv है, DTS 2 surround का भी सपोर्ट आपको इस tv में देखने मिल जाएगा। एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आने वाली ये tv है, इसमें 1 GB का रैम और 8 GB का इंटरनल स्टोरेज दिया गया है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे आपको 2 HDMI port और 2 USB port देखने मिल जाते हैं। साथ ही साथ ब्लूटूथ भी आपको कनेक्टिविटी के लिए दिया गया है। वाईफाई एनेबल tv है। और मैं रेजोल्यूशन बोलना भूल जाता हूँ बाकी दोनों tv में, यहाँ पे मैं कहना चाहूंगा जो अभी तीन मैंने बात की सभी के रेजोल्यूशन HD ready resolution के साथ आते हैं। और इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात करें कुछ इसकी प्राइसिंग के बारे में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंडियन कस्टमर के लिए, इसकी प्राइसिंग 14,000 रुपए आसपास में है, लेकिन सेल में जैसे मैंने कहा कि आपको हमेशा कुछ ना कुछ डिस्काउंट मिलेगा, तो sale is the best time to buy all this TV, जहां पे आपको ये tv कुछ 11,500 12,000 रुपए के आसपास आसानी से देखने को मिल जाएंगे और आप परचेस करके फुल एंजॉय करो। और जो मैं एंजॉय की बात कर रहा हूं तो यहाँ पे आपको कंटेंट प्रोवाइडर मैं कैसे भूल सकता हूँ, यहाँ पे आपको पॉपुलर कंटेंट प्रोवाइडर देखने मिल जाएंगे, जैसे Amazon Prime, Netflix, Hotstar, YouTube, जो भी है सब कुछ आपको प्री इंस्टॉल देखने मिल जाएगा। और ये मेरा स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन होगा, आप जरूर इस tv को कंसीडर कीजिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते और बात करते हैं हमारे नेक्स्ट best 32 inch tv के बारे में। उस tv का नाम लेने के पहले मैं आपको कहना चाहूंगा, ब्रांड ने जब ये tv लॉन्च की थी तब उनका कहना था उनके इंडियन कस्टमर से कुछ ऐसा।
कैसा लगा मेरा मजाक? <laughs>
जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ MI के होराइजन एडिशन tv के बारे में, जिसकी प्राइसिंग 14,000 रुपए के समथिंग है। और यहाँ पे बात करें कुछ इस tv के स्पेसिफिकेशन और डिटेल्स के बारे में, तो ये tv आती है VA panel के साथ। बढ़िया व्यू एंगल्स नहीं देखने मिले क्योंकि व्यू एंगल्स इस tv के उतने अच्छे नहीं है। और ये हर VA panel के बारे में है, ऐसा नहीं इसी tv का प्रॉब्लम है। डायरेक्ट LED backlighting source दी गई, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 20 वॉट का साउंड आउटपुट देखने मिल जाएगा। साथ ही साथ DTS 2 surround का भी सपोर्ट आपको इस tv में दिया गया है। इसी के साथ ही साथ ये tv आती है एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ, बिल्ट इन क्रोमकास्ट आपको देखने मिल जाएगा इस tv में। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे आपको 3 HDMI port और 2 USB port देखने मिल जाएंगे। और इस tv के मेजर हाईलाइट है कि भाई इसकी लुक्स और डिजाइन बहुत ही बढ़िया है। इसका जो MI 4A Pro था सेम, दोनों की दोनों tv same है, कुछ कुछ चेंज किए थे जो मैंने I think ये वीडियो में कवर किया, ऊपर लिंक कर दूंगा, वो जरूर चेकआउट करना। और अब यहाँ पे कुछ नई खास फीचर्स के बारे में बात करें जो MI ने होराइजन एडिशन में लाया है, इसका नाम है क्विक वेकअप, जिसे आप भाई ऑन करो ऑफ करो काफी फास्ट बूटअप होता है, ऐसा MI का कहना। मैंने पर्सनली अभी तक टेस्ट नहीं किया क्योंकि मुझे ये tv देखने अभी तक नहीं मिली है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे दूसरी हाईलाइट जैसा मैंने कहा इसकी डिजाइन, और यहाँ पे कुछ और इंप्रूवमेंट्स किए गए हैं इस होराइजन एडिशन में, तो ये भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा। अगर आप एक 32 inch tv लेने का प्लान करो तो इस tv को जरूर चेकआउट कीजिए। और यहाँ पे एक चीज मैं कहना भूल जाता हूँ जो हमेशा की तरह कि भाई इस tv में आपको जितने भी कंटेंट प्रोवाइडर है वो बहुत ही बढ़िया से चलने वाला है और major content provider Amazon Prime, Netflix, Hotstar, YouTube सब कुछ प्री इंस्टॉल आपको इस tv में देखने मिल जाएंगे और बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है। best 32 inch category में हमारे पास नेक्स्ट tv आपके लिए है जिसका नाम है samsung wondertainment की ये tv. और ये tv में आप ध्यान रखिए यहाँ पे दो tv आपको दो वेरिएंट या फिर दो ऑप्शन वाले मिलते हैं, जहां पे एक आपको वॉइस सर्च और विदाउट वॉइस सर्च का होता है, तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है।
मैं आपको जो लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में वो होगा वॉइस सर्च वाला, तो उसकी प्राइसिंग है कुछ 16,000 रुपए के आसपास, वो आप चेकआउट कीजिए और वही लेना, वो उसमें आपको वॉइस सर्च का ऑप्शन मिलता है, वो ही रिकमेंडेड होगा। विदाउट वॉइस सर्च वाला 1000 रुपए कम है, लेकिन वो रिकमेंडेड नहीं है और एक्सपीरियंस थोड़ा सा बेकार कर देगा। और यहाँ पे आप बात करें कुछ स्पेसिफिकेशन और कुछ हाईलाइट्स के बारे में इस tv के, तो यहाँ पे ये tv आती है VA panel के साथ, डायरेक्ट LED backlighting source दी गई है, HDR का भी सपोर्ट आपको इस tv में देखने मिलेगा, तो आप HDR content भी बहुत ही बढ़िया तरह से प्ले कर सकते हो इस tv में। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे आपको 20 वॉट का साउंड आउटपुट देखने मिल जाएगा इस tv में, और साथ ही साथ जो साउंड टेक्नोलॉजी दी गई है वो डॉल्बी डिजिटल प्लस का भी सपोर्ट आपको इस tv में देखने मिल जाएगा। और यहाँ पे भाई सैमसंग की tv है तो सैमसंग का प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग सिस्टम है टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम। ये ऑपरेटिंग सिस्टम शायद काफी लोग को पसंद आए, किसी को आए किसी को ना आए, क्योंकि सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है। तो यहाँ पे tv तो बढ़िया है, लेकिन यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग सिस्टम में शायद थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज या फिर मजा नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत ही बढ़िया है, स्मूथ है, फास्ट है और काफी बूटिंग वीटिंग में बहुत ही बढ़िया चलता है, मक्खन की तरह चलने वाला ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो ये शायद यूजर इंटरफेस के हिसाब से पसंद ना आए, लेकिन काफी बढ़िया ऑपरेटिंग सिस्टम है। एज अ काफी लॉन्गर रन के लिए अगर आप प्लान कर रहे हो, काफी लॉन्ग लास्टिंग tv चाहते हो, तो ये tv उसके मामले में बहुत ही बढ़िया परफॉर्म करने वाली है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको तरह तरह के वॉइस फीचर्स देखने मिल जाते हैं, जैसे एलेक्सा बिल्ट इन दिया गया है, गूगल असिस्टेंट दिया गया है, एप्पल का जैसा सीरी होता है यहाँ पे सैमसंग का बिक्स भी है, वो आपको इस tv में देखने को मिलने वाला है। तो ये सारे स्मार्ट फीचर्स है। इसी के साथ ही स्क्रीन शेयरिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है और बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं एज अ स्मार्ट फीचर्स के बारे में जो आपको इस tv में देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बात कर ले कंटेंट प्रोवाइडर के बारे में, तो इस tv में सभी कंटेंट प्रोवाइडर प्री इंस्टॉल देखने वाले पॉपुलर, जैसे Amazon Prime, Netflix, Hotstar, YouTube, जितने भी पॉपुलर कंटेंट प्रोवाइडर आपको प्री इंस्टॉल देखने मिलने वाले हैं। और जो नहीं मिलेंगे वो आप साइड लोड नहीं कर पाओगे, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। जैसे आप जियो tv के फैन हो या फिर जियो tv बहुत लोगों को काफी पसंद है, काफी डिमांडिंग ऐप है, और वो अगर आप चाहते हो तो वो आप इसमें साइड लोड नहीं कर पाओगे। ये साइड लोड की जो फैसिलिटी है या फिर जो ऑप्शन आपको मिलता है वो सिर्फ और सिर्फ एंड्रॉइड tv में पॉसिबल है। और जियो tv को कैसे एंड्रॉइड tv में इंस्टॉल करना है उसका मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया है और उस पर व्यूज भी बहुत अच्छे हैं, बहुत ही बढ़िया आपने सपोर्ट दिखाया है, बहुत ही बढ़िया प्यार दिखाया है। तो वो वीडियो को आप भी जरूर चेकआउट कीजिए अगर आपने अभी तक चेकआउट नहीं किया है। और दोस्तों यहाँ पे best 32 inch tv की कैटेगरी में हमारे पास नेक्स्ट tv है आपके लिए मोटोरोला की ZX2 का ये मॉडल, और इसकी प्राइसिंग तकरीबन 15,000 के आसपास है। और बात करें यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन और डिटेल्स के बारे में, TV आती है VA panel के साथ, डायरेक्ट LED backlighting source दी गई, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। और बात कर ले ब्राइटनेस निट्स और कॉन्ट्रास्ट रेशियो के बारे में, तो यहाँ पे आपको 300 निट्स की ब्राइटनेस निट्स देखने मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पे जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है 3000:1 का स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो आपको देखने मिलेगा। सबसे खास बात इस tv की होगी यहाँ पे आपको डॉल्बी विजन का सपोर्ट दिया गया है। और बात कर ले यहाँ पे tv के साउंड आउटपुट के बारे में, तो यहाँ पे 40 वॉट का साउंड आउटपुट देखने मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट दिया गया है और डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट देखने मिल जाएगा। और जहां तक सवाल है tv के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो ये tv आती है एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ और जो वर्जन है एंड्रॉइड 10 दिया गया है। और बात कर ले इंटरनल स्टोरेज और रैम के बारे में, तो 2 GB का रैम और 16 GB का internal storage, which is really a good thing. इस tv को आप जरूर कंसीडर कीजिए, इसकी जो बाइंग लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अब यहाँ पे बात करें best 32 inch tv के लास्ट tv जो हमने आपके लिए फाइंड आउट की है और जिसका नाम है सोनी की ये tv, जिसका मॉडल नंबर आप स्क्रीन पे देख सकते हो। और ये tv आती है फुल HD resolution के साथ और इसकी जो प्राइसिंग है 27,000 रुपीज समथिंग है। और यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा प्राइसिंग थोड़ी सी ज़्यादा है 32 इंच की tv की कैटेगरी में। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हो जाते हैं और 27,000 रुपीज डालना वर्थ नहीं है मेरे हिसाब से। लेकिन अगर आप सोनी ब्रांड के फैन हो और एक आप ऐसी tv लेना चाहते हो भाई कि सोनी ही की ब्रांड की हो और ऑपरेटिंग सिस्टम जो है उसका लिनक्स हो, तो ये tv लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ ही आती है। और कुछ स्पेसिफिकेशन और हाइलाइट्स के बारे में बात करें इस tv के बारे में, ये tv आती है फुल HD resolution के साथ। बात करें डिस्प्ले और पैनल के बारे में, तो ये tv आती है VA panel के साथ, डायरेक्ट LED backlighting source दी गई और जो रिफ्रेश रेट है 50 हर्ट्ज का दिया गया है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे आपको HDR और एक्स रियलिटी प्रो और एक्स प्रोटेक्शन प्रो जैसे फीचर्स देखने मिल जाएंगे, जो बनी बनाई गई टेक्नोलॉजी सोनी की ही है। और यहाँ पे बात करें इस tv के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो ये tv आती है लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ और जो इंटरनल स्टोरेज दिया गया है यहाँ पे आपको 4 GB का दिया गया है, जो कि लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से परफेक्ट है। और बात कर लें यहाँ पे साउंड आउटपुट के बारे में, तो यहाँ पे आपको 30 वॉट का साउंड आउटपुट दिया गया है। इसी के साथ ही बिल्ट इन वूफर भी आपको सुनने को मिलेगा। इसी के साथ ही साथ अब यहाँ पे वीडियो को अंत करने से पहले यहाँ पे कुछ चीजें मैं कहना चाहूंगा कि ये जो tv थी मैंने आपके लिए फाइंड आउट की थी और सभी के डिस्क्रिप्शन में बाइंग लिंक आपको मिल जाएगी, वहां से चेकआउट कीजिए। और आपका वीडियो के बारे में कैसा लगा, क्या मानना है, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना और जो लोग नए हैं हमारे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं करोगे तो भाई बहुत ही बुरा लगता है,
बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार।
और सब्सक्राइब कर लेते हो तो कुछ ऐसा लगता है
करके देखो।
अच्छा लगता है।
तो मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही धमाकेदार कंटेंट के साथ। तो till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.
खत्म, bye bye, tata, good bye.